मुस्कार दोस्तों मैं अविना सिर्वास्तवा मैं कल के मैच पे बात करूंगा कल का जो मैच था वो इतना खराब खेला गया अपने देश के तरब से कि पाकिस्तान को सुख्द मौका दिया गया है जीतने के लिए मुझे तो ना जाने क्यों ऐसा लग रहा है कि यह मैच फिक्स्ट मैच मैच था इसमें खिलारियों को फिक्स किया गया था मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि कभी भी पाकिस्तान से इंडिया नहीं हरता है कि कैसे हर गया आप देखे होंगे कल स्टार्टिंग से ही यह लोग जो कि मुझे तो इतना गुसा आया कि मैं क्या बताओं कि कि मुझे यह पकिस्तान को फेवर कर रहे थे अगहुटनों के बबाट बैटके ब्लैक लाइब्स स्ब्सक्राइब्स परिकल इस उनके लिए तुमने प्रेक लें घठी कर रहे हो विराब काहली को एकदम कातानी से वी इसकी वाइब फेमिनिस्ट है communist है वो कैसा होगा मोहम्मद सामी को बार-बार बॉलिंग देना मोहम्मद सामी क्या कर रहा था मोहम्मद सामी केवल भुरंग बनवा रहा था वो पकिस्तानियों को देखके पकिस्तानी यह सब भाई भाई होते हैं ना यह सब क्या है पकिस्तानी यह सब भाई आपने देखा होगा कर पकिस्तान में धीता एक वर्थ के लोगों creator कै से सरकार को तो ऐसे ऐसे लोगों पर कारवाई करनी चाहिए पकर के जिल में डालना चाहिए जो आतिस वाजी कर रहे थे पकिस्तान की जीत पर पकिस्तान के कैप्टेन क्या बोला पकिस्तान के कैप्टेन बोला यह कुफ्र की हार है और इसलाम की जीत है ठोट यह एक खेल में क्या नहीं पाकिस्तान की जीत पर कुछ लोग कांग्रेस पार्टी के नेता सब त्यूट कर रहे हैं जीत की बधाया दर है पाकिस्तान के लोग गञदारों की फोड़ कर यह अपने देश में असे घजडारों से बसके रहो भी जो पाकिस्तान की जीतक खुशिया मनाते हो कि यह मुहम्मद समी कितना अकल रन बनवाया है पकिस्तानियों को भीला ढाला बॉल दे करके उसे गद्दार बोला जा रहा है उसे उसे तोसल मीडिया पर गद्दार बोला जा रहा है तो मैं इसका कमर्थन करता हूँ क्यों बार-बार मुहम्मद समी को बॉलिंग देने का क्या रीजन था ऐसा ऐसा बैट्मन रखे आप स्टार्टिंग में फोस्ट में उटारे ओपनिंग में उटारे कि वह जीरो-जीरो पर आउट होते चले लगए है जिराक पोली को सबसे पले कप्तानी से खताना चाहिए इसका समर्थन करता हूँ संदेबाद